In this module we will continue kind of type specimens. हमने ये देखा कि जब एक जो रिसर्चर है वो एक एनिमल की डिस्क्रिप्शन लिखता है तो उसके सामने जितने भी स्पेसिमन हैं जिनमें से वो किसी एक को स्टैंडर्ड मानता है और उसकी बेस के ऊपर अपनी डिस्क्रिप्शन लिखता है, उसको हमने होलोटाइप का नाम दिया। उसके बाद इस होलोटाइप के अलावा उसके सामने जितने भी स्पेसिमन होते हैं वो पैराटाइप कहलाते हैं और इन पैराटाइप्स में से होलोटाइप का जो ऑपोजिट सेक्स होता है उसको हमने एलोटाइप का नाम दिया था। अब अगर ऐसा हो कि रिसर्चर डिस्क्रिप्शन लिखते हुए किसी स्पेसिमन को होलोटाइप डिक्लेयर ना करे तो उस सूरत में तमाम जो स्पेसिमन हैं उनको हम सिन टाइप का नाम देंगे। सिन टाइप उस सूरत में जब डिस्क्रिप्शन लिखते हुए जो रिसर्चर है उसने जितने भी उसके सामने स्पेसिमेंट्स पड़े हुए हैं उनमें से किसी को भी डिस्क्रिप्शन लिखते हुए होलोटाइप या पैराटाइप डिक्लेयर नहीं किया, तो ये तमाम के तमाम स्पेसिमेन जो है ये सिन टाइप कहलाएंगे। अगर बाद में ये जो सिन टाइप्स हैं इनमें से किसी एक स्पेसिमन को सिलेक्ट कर लिया जाता है एज ए होलोटाइप, तो ऐसा स्पेसिमन लैक्टोटाइप कहलाएगा। और इसके अलावा बाकी जो तमाम स्पेसिमन्स हैं वो पैरा लैक्टोटाइप कहलाएंगे। तो यहाँ पे ये जानना बहुत ज़रूरी है कि होलोटाइप उस सूरत में है जब डिस्क्रिप्शन लिखते हुए जो रिसर्चर है वो खुद एक स्पेसिमन जो है उसको एज ए स्टैंडर्ड कंसिडर करे, उसकी बेस के ऊपर अपनी डिस्क्रिप्शन लिखे और उसको वो होलोटाइप डिक्लेयर करे। होलोटाइप के अलावा बाकी जो रिमेनिंग स्पेसिमेंट्स होंगे वो पैराटाइप्स कहलाएंगे। लेकिन अगर किसी वजह से डिस्क्रिप्शन लिखते हुए जो रिसर्चर है वो होलोटाइप डिक्लेयर नहीं करता तो ये तमाम के तमाम स्पेसिमेंट्स जो है इनको हम नियो टाइप का नाम देंगे, सिन टाइप का नाम देंगे। और बाद में अगर ये जो सिन टाइप्स हैं इन सिन टाइप्स में से किसी एक स्पेसिमन को स्टैंडर्ड कंसिडर किया कर लिया जाता है, उसको होलोटाइप कंसिडर कर लिया जाता है, जैसा कि इस तस्वीर के अंदर रेड कलर के अंदर दिखाया गया है, तो इस सूरत के अंदर ऐसी होलोटाइप को हम लैक्टोटाइप का नाम देंगे और बाकी जो रिमेनिंग सिन टाइप्स हैं इनको हम पैरा लैक्टोटाइप कहेंगे।
इसी तरीके से नियोटाइप। नियोटाइप क्या है? नियोटाइप एक ऐसा स्पेसिमन है, अगर किसी वजह से जो होलोटाइप है वो डैमेज हो जाए, वो डिस्ट्रॉय हो जाए, या जो कमीशन है वो किसी वजह से इस होलोटाइप को सप्रेस कर दे, कोई भी ऑब्जेक्शन उसके ऊपर लगा दे, तो उसके बाद जो सब्सिक्वेंट स्पेसिमेन जिसको होलोटाइप डिक्लेयर किया जाएगा उसको नियोटाइप कहलाएंगे, कहेंगे। यानी अगर एक होलोटाइप मौजूद थी, ये होलोटाइप किसी वजह से डैमेज हो गई, डिस्ट्रॉय हो गई, गुम हो गई, या फिर इस होलोटाइप को किसी टेक्निकल रीजन की वजह से कमीशन ने सप्रेस कर दिया, इसको होलोटाइप मानने से इनकार कर दिया, तो उसके बाद एक और स्पेसिमेन को इसके सब्सिक्वेंटली जो है होलोटाइप डिक्लेयर किया जाएगा। ऐसा जो स्पेसिमेन होगा इसको नियोटाइप कहेंगे। नेक्स्ट जो टाइप है आइसोटाइप। आइसोटाइप क्या है? आइसोटाइप बेसिकली एक डुप्लीकेट होता है होलोटाइप का, और इसको जब हम होलोटाइप की कलेक्शन करते हैं तो उसी कलेक्शन के दौरान जो है हम इस आइसोटाइप की कलेक्शन भी करते हैं, यानी उसी ड्यूरेशन में इस स्पेसिमेन को कलेक्ट किया गया हो और ये डुप्लीकेट हो होलोटाइप की, उससे बहुत ज़्यादा मुशाबत रखता हो, लेकिन इसकी जो टाइप लोकेलिटी है वो होलोटाइप की टाइप लोकेलिटी से फ़र्क हो। अब किसी वजह से जो होलोटाइप है वो डैमेज हो जाती है, वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, तो ऐसा जो स्पेसिमन है इसको बाद में टाइप स्पेसिमन का दर्जा दिया जा सकता है। अगर ऐसा हो तो इस सूरत में ऐसे स्पेसिमन को आइसोटाइप कहेंगे। इसी तरीके से जो नेक्स्ट टाइप है वो है मोनोटाइप। मोनोटाइप से क्या मुराद है? अगर एक जो रिसर्चर है वो डिस्क्रिप्शन के वक्त किसी एक स्पेसिमन को सामने रखता है और अपनी तमाम जो डिस्क्रिप्शन है उस सिंगल स्पेसिमन की बेस के ऊपर करता है।
और इसके अलावा उसके पास इस स्पीशीज़ का कोई और मेंबर मौजूद ही नहीं है, कोई और स्पेसिमन मौजूद ही नहीं है, तो ऐसा जो स्पेसिमन होता है इसको हम मोनोटाइप कहते हैं। यानी अगर एक ही स्पेसिमन है, उसको होलोटाइप डिक्लेयर किया गया हो और ये सिंगल स्पेसिमन हो, इसके अलावा जो रिसर्चर है उसके पास कोई और इस स्पीशीज का मेंबर मौजूद ही नहीं है, तो इस सूरत में ऐसा स्पेसिमन मोनोटाइप कहलाएगा।